Affiliate Marketing करते हो सो आप सबको लीड्स की डेफिनेटली नीड होती होगी। सो आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सबको कंप्लीट जो है एक फ्रेमवर्क देने वाला हूँ जिसका यूज करके आप LinkedIn के थ्रू जो है मैक्सिमम लीड जो है जनरेट कर सकते हो Affiliate Marketing के लिए। Affiliate Marketing जैसे कि आप BizCrown है उसको भी ज्वाइन कर सकते हो एंड BizCrown के लिए भी लीड जो है इसी मेथड का यूज़ करके कर सकते हो। और ये मेथड कंप्लीटली ये नहीं है कि आपने आज इसको स्टार्ट किया यूज करना आज से आपको लीड आने लग जाएगी। कंप्लीट आपको टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपको स्ट्रैटेजीज बिल्ड करनी पड़ेगी कि किस तरीके से मुझे कौन सा कंटेंट Share करना ताकि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लीड्स आ सकें। सो इस वीडियो को कंप्लीट देखना ताकि आप एक एक स्टेप्स को समझ पाओ। Hey everyone, this is Vikas and welcome to the video. अगर अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe कर लेना, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना एंड साथ ही साथ इस वीडियो को Share करना उन सब लोगों के साथ जो Affiliate Marketing अभी कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी प्लेटफॉर्म पे हो, चाहे वो बिज़गुरुकुल हो या BizCrown हो या फिर लीड शार्क हो या फिर लीड्स गुरु हो। ये मेथड जो है कम्प्लीटली हर एक प्लेटफॉर्म के लिए एप्लीकेबल है एंड हर एक प्लेटफॉर्म पे ये सेम काम कर सकता है। सो वीडियो को Share जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड कंप्लीट देखना वीडियो को बिल्कुल इन डेप्थ है। जो है ये वर्कशॉप है जो मैंने BizCrown पे लिया था। अगर आप भी इस तरीके के वर्कशॉप जो है अटेंड करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, BizCrown को ज्वाइन करो, एनरोल करो एंड हर वीक इसी तरीके के वैल्यूएबल वर्कशॉप्स के लिए रेडी हो जाओ। सो अब चलते हैं अपने कंप्लीट वीडियो के अंदर, समझते हैं किस तरीके से आप लीड्स को जनरेट कर सकते हो।
फर्स्ट ऑफ ऑल एक अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर लो जितनी जल्दी हो सकता है, बिकॉज बहुत बेनिफिशियल होता है। मैं अपनी अगर स्टोरी बताऊँ तो मैं स्टार्ट ही मैंने LinkedIn से किया था, हालांकि मैं बहुत टाइम तक LinkedIn के ऊपर नहीं रहा, बट स्टिल LinkedIn एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे आपको वो एनवायरनमेंट मिलता है जहाँ से आप का जो माइंडसेट है वो डेवलप होता है एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ, या फिर आप कह सकते हो कि बिजनेस को किस तरीके से लीड किया जाता है, बिजनेस में किस तरीके से काम किया जाता है। सो उसके लिए भी जो है आप LinkedIn के ऊपर ज्वाइन कर सकते हो। LinkedIn काफ़ी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। सो स्टार्ट करते हैं इस वर्कशॉप को, स्टार्ट करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल फैक्ट से, lead generation के फैक्ट से ही स्टार्ट करेंगे। उसके अलावा तो जो फर्स्ट फैक्ट आता है वो आता है 65% बिजनेस जो है वो कहते हैं कि लीड जनरेट नहीं होता है या फिर बहुत बड़ी प्रॉब्लम है लीड्स को जनरेट करना। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मतलब 65% बिजनेसेस को लगता है कि लीड जनरेट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मैं भी ये उनमें से 65% में से एक हूँ जिनको लगता है कि लीड जनरेट करना डिफिकल्ट काम है। ये एक ईजी काम बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं जब आप बात करते हो lead generation की। विदाउट एड्स अगर आप ऑर्गेनिक जाते हो तो डेफिनेटली बहुत डिफिकल्ट काम है एंड बहुत ईजिली नहीं हो जाता, ये मैं क्लियरली बोल देता हूँ। ये बेकार में फॉल्स होप देने की कोई जरूरत नहीं होती। सो 65% बिजनेस कहते हैं कि लीड जनरेट करना काफ़ी डिफिकल्ट काम है। एंड जो बचे हुए 35% है, उन 35% के अंदर से 80% जो बी टू बी लीड्स हैं वो बेसिकली आते ही LinkedIn की तरफ से। अगर आप बी टू बी लीड्स को सर्च करो, B to B lead generate करना चाहते हो तो LinkedIn से बेटर प्लेटफॉर्म कोई सा भी नहीं है। अगर आप कंपेयर करते हो Instagram, Facebook को और Instagram, Instagram, Facebook और LinkedIn को, तो LinkedIn almost almost 59% market share रखता है B to B lead generation के अंदर। सो आप सब देख सकते हो कि कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है LinkedIn के ऊपर हमारे हमारे एग्जिस्टेंस एंड हमें LinkedIn के ऊपर होना। सो जैसा मैंने बोला कि स्टार्ट करना, अपनी प्रोफाइल को क्रिएट करना। एंड बेसिक जो सेटअप है प्रोफाइल का मैं बताऊंगा, अगर आपको नॉर्मल समझ है किसी भी प्लेटफॉर्म की तो आप LinkedIn के ऊपर भी प्रोफाइल इजीली क्रिएट कर पाओगे, बहुत ज़्यादा कुछ ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता है। तो बेसिक प्रोफाइल में बताऊँ, बिल्कुल बेसिक प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन, तो ये आप देख सकते हो नील पटेल की प्रोफाइल है। हालांकि मैं इन्हीं को मैक्सिमम टाइम जो है मैं फॉलो करता हूँ एंड आप लोगों को भी कहूँगा कि अगर आप डिजिटल मार्केटिंग के अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है सीखना चाहते हो, बहुत डीप में चीज़ें सीखना चाहते हो, तो ये इस पर्सन से बेटर और कोई पर्सन नहीं है जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में काफ़ी सारी चीज़ें जो है सिखा सकते हैं। तो बेसिकली आप अगर इस प्रोफाइल को देखते हो तो यहाँ से आपको ऑप्टिमाइजेशन का काफ़ी अच्छा खासा ओवरव्यू जो है वो मिल जाएगा। तो फर्स्ट जो चीज़ आती है वो आती है नेम की। तो आप देखोगे नेम बिल्कुल क्लियरली मेंशन है, बहुत ज़्यादा कोई टेढ़े मेढ़े फॉन्ट का यूज नहीं किया हुआ है, बहुत ज़्यादा कुछ अलग टाइप की चीज़ को ऐड नहीं किया है, नम बेस्ट है और सिंपल अपना नाम ऐड किया हुआ है। जो मेन जो चीज़ आती है ना इस प्रोफाइल, इस इमेज के अंदर आप देखते हो वो आती है प्रोफाइल पिक्चर। अभी आप प्रोफाइल पिक्चर देखोगे तो एक नॉर्मल सिंपल सी प्रोफाइल पिक्चर है जिसका बैकग्राउंड व्हाइट है एंड ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये कह सकते हो कि 75% जो एरिया है वो पर्सन की इमेज है एंड उसके अंदर भी आप देख सकते हो, इसके ऊपर आप देख सकते हो कि इमेज मैक्सिमम टाइम होनी चाहिए आपकी प्रोफाइल के अंदर। तो जो भी आप प्रोफाइल पिक्चर अपनी यूज करते हो ट्राई करना है कि 75% जो है आपका एरिया कवर होना चाहिए आपके फेस से, या फिर आप कह सकते हो अपना थोड़ा सा नेक के नीचे तक का जो एरिया आपके प्रोफाइल के अंदर होना चाहिए। उसके अलावा इसके अंदर नीचे लाइन देखोगे, co founder at Crazy Egg and Kissmetrics, join my LinkedIn group marketing leaders of America. So यहाँ पे इन्होंने एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन ऐड किया हुआ है जो कि आप ऐड कर सकते हो। अगर मैं आपको अपनी प्रोफाइल दिखाता, वेट अ सेकेंड, अगर मैं आपको अपनी प्रोफाइल दिखाता हूँ तो साथ साथ कंपैरिजन भी करते रहेंगे, मैं अपनी प्रोफाइल को भी दिखाता रहूंगा। अगर ऑप्टिमाइज करना है आपको तो आप इसके थ्रू भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको अपनी प्रोफाइल दिखाता हूँ। ओके, सो ये आप देख सकते हो प्रोफाइल, जहाँ पे ये इमेज बेसिकली मैंने तो सिम, सिमिलर इमेज यूज किया हुआ है जो Instagram पे यूज करता हूँ। बेसिकली आप भी ये चीज़ कर सकते हो कि जो इमेज आप दूसरे प्लेटफॉर्म पे यूज करते हो सेम इमेज को जो है आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। उसके अलावा जो नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो आती है आपका बैकग्राउंड। यहाँ पे आप जो अपना कवर इमेज है वो नॉर्मली ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पर developer digital marketing podcaster add किया हुआ है। आप अपने अकॉर्डिंग जो नीश के अंदर आप काम करते हो वो चीज़ आप यहाँ पे ऐड करोगे। जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे नेम, उसके अलावा एक short description, I help to boost your social media digital marketing solutions and I create content for man. यहाँ पे मैंने ये सारी चीज़ें जो है इंफॉर्मेशन जो है वो दे दी है। उसके अलावा आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें और देखने को मिलेगी। एग्जाम्पल के लिए आप देखते हो कि यहाँ पे मैंने ये चीज़ ऐड की है Vikas Roy डिजिटल, because मैं मैक्सिमम टाइम जो है इस चीज़ से अपने एक्सपीरियंस के अंदर इसको ऐड किया। उसके बाद अपना पॉडकास्ट ऐड किया, उसके बाद यूट्यूब की जर्नी, उसके बाद मैंने कब कौन से वेबसाइट्स बनाई थी, ग्रेटवेल, ऑन राइट, उसके बाद मैंने अपना एडुकेशन जो है यहाँ पे ऐड किया। उसके बाद स्किल्स के अंदर मैंने सारे स्किल्स को जो है अपने ऐड किया हुआ है। आप देखोगे रिकमेंडेशन लैंग्वेज ऐड किया है, ऑनर एंड अवार्ड्स ऐड किया हुआ है, इंटरेस्टेड इन, ये सारी चीज़ें ऐड है। इसके अंदर जो एक मेन जो चीज़ आती है वो आती है आपका About सेक्शन। अगर आप अभी ये देखते हो तो About सेक्शन मैंने काफ़ी ज़्यादा डिस्क्राइब करके चीज़ों को यहाँ पे लिखा हुआ है। सो आप इसके अंदर भी अपना About सेक्शन जो है इस तरीके से डिस्क्राइब करके लिख सकते हो, जहाँ पे आप क्लियरली हर एक चीज़ को मेंशन कर दोगे अपने LinkedIn के बायो के अंदर। तो ये बेसिक सा फंडा है LinkedIn को ऑप्टिमाइज करने का। एंड बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है, LinkedIn नॉर्मली सेम प्रोफाइल होती है, जैसा यार अदर आप और कोई चीज़ और जैसे Instagram को सेटअप करते हो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सिमिलर होता है। बस यहाँ पे जो है थोड़ा सा एक्सपीरियंस एंड एडुकेशन का जो सेक्शन है वो हम बेसिकली ऐड करते हैं। एंड हमारे पास जो लिमिट होती है About सेक्शन लिखने का वो भी काफ़ी अच्छा खासा स्पेस मिलता है, तो वहाँ पे भी आप अच्छे खासे तरीके से चीज़ों को जो है एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये बेसिक सा ऑप्टिमाइजेशन अपने प्रोफाइल की बहुत ज़्यादा डीप में कुछ नहीं है एंड बहुत ज़्यादा डीप करने के लिए भी कुछ नहीं है। नॉर्मली आप चीज़ों को मेंशन करते रहो, आपकी प्रोफाइल ऑटोमेटिकली बनती जाएगी। उसके बाद जो नेक्स्ट जो चीज़ आती है होती है टारगेट क्या। अब बेसिकली टारगेट आप देखोगे ना तो टारगेट आपको उनको करना है तो डिसीजन मेकर। अब मैं यहाँ पे सिर्फ BizCrown के पर्सपेक्टिव से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ नॉर्मल अगर आपकी कोई सर्विसेज है, आपके कोई प्रोडक्ट है, उसको आप सेल करते हो, उसके लिए आपको हमेशा टारगेट डिसीजन मेकर्स को ही करना है। एंड अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि डिसीजन मेकर को कैसे टारगेट करें। तो सी डिसीजन मेकर क्या होता है, किसी कंपनी को अगर आप टारगेट कर दो उसके अंदर डिसीजन मैक्सिमम टाइम कौन लेता है, सीईओ लेगा, सीटीओ लेगा, सीएफओ लेंगे। ये इस तरीके के जो पोस्ट वाले जो लोग हैं वो मैक्सिमम टाइम जो है डिसीजन लेते हैं। अगर आप पे कोई ऐसा सर्विस, आप पे कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो आप इस लेवल तक पे सेल करना चाहते हो तो वहाँ पे आपको डिसीजन मेकर्स को जो है टारगेट करना पड़ेगा। एंड LinkedIn के ऊपर इन लोगों को सर्च करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। अगर मैं आपको दिखाऊं, अगर आप किस तरीके से आप किसी को सर्च करते हो, अगर बेसिक सा मैं अगर सर्च करता हूँ, मान लो किसी भी डिजिटल मार्केटिंग के अंदर मैं कोई कंपनी सर्च कर लेता हूँ, या फिर डिजिटल मार्केटिंग के अंदर अगर मैं कुछ सर्च करता हूँ, अगर कोई पर्सन मुझे डिजिटल मार्केटिंग के अंदर मिल जाता है तो यहाँ पे आप देखोगे ईशा दुबे। अब यहाँ पे देखो digital marketing specialist at Kid Smart. अब यहाँ से डेजिग्नेशन देख के आपको टारगेट करना है कि आप किस किन पर्सन को टारगेट टारगेट करना चाहते हो, जैसे डिजिटल मार्केटिंग एनालिस्ट है या फिर किसी कंपनी के पर्सन को अगर आप देखते हो। अगर फॉर एग्जांपल के लिए मैं माई नेटवर्क के अंदर जाके आपको दिखाऊं एंड अभी आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अगर जो पर्सन मुझे रेकमेंड हो रहे हैं इन लोगों को बेसिकली अगर आप देखते हो, जैसे ये Monika Yadav content writer, affiliate content writer, ये नॉर्मली ये सारे फ्रीलांसर्स हैं। अगर आप और नीचे जाते हो तो स्टैटिस्टिक्स है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर एट पेपाल, एंड यहाँ पे ये सारी चीजें देखो, आप देखो ब्रे बैन एंड को, तो इस तरीके से आपको डेजिग्नेशन देख के बेसिकली ये टारगेट करना है कि किस पर्सन, जैसे ये फाउंडर ऑफ ब्लू टस्कर, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, इस पर्सन को टारगेट कर सकते हो because ये फाउंडर है, ये डिसीजन ले सकता है। सो अगर आप इस तरीके से पर्सन को टारगेट करते हो तो वो बेसिकली आपके लिए भी बेनिफिशियल होगा एंड रिस्पॉन्सेस जो है वो डायरेक्ट आ जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम जो है आपको वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, जो डिसीजन मेकर्स है वो डिसीजन ले लेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम आपको वेस्ट नहीं करना है। उसके बाद जो आप ये देख रहे हो यहाँ पे जो ये मैंने इमेज ऐड किया, यहाँ पे आप देखोगे ये एक सेल्स का प्रोसेस है, किस तरीके से होती है चीज़ें। यहाँ पे जो फर्स्ट चीज़ आप देखते हो आती है प्रोस्पेक्टिंग की, उसके बाद initiate contact, identify needs, present offer, manage objection, close sales. And basically ये किस तरीके से, मतलब थोड़ा सा और मैं आपको इसको एक्सप्लेन करता हूँ। प्रोस्पेक्टिंग के अंदर बेसिकली क्या है कि आप लोगों को सर्च कर रहे हो, क्या किस पर्सन को आपको टारगेट करना है, किस तरीके के लोगों को टारगेट करना है, जिनको आप टारगेट कर रहे हो बेसिकली वो किस नीश के अंदर है, क्या उनका इंटरेस्ट है। उसके बाद आप इनिशिएट करते हो कॉन्टैक्ट। अब कॉन्टैक्ट के अंदर LinkedIn के ऊपर आप में से मैक्सिमम लोग जानते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल हमें कॉन्टैक्ट को सेंड करना पड़ता है, कनेक्शन सेंड करना पड़ता है, देन वो कनेक्ट होता है, देन हम वहाँ पे जो है एंगेजमेंट जो अपना स्टार्ट करते हैं, चाहे डीएम्स के अंदर बात करना हो मैसेजेस के थ्रू या फिर आप उनके कंटेंट के साथ एंगेज करना स्टार्ट करते हो। तो ये सेकंड स्टेप होता है। उसके बाद जो थर्ड स्टेप होता है नीड को आइडेंटिफाई करना, और ये बेसिकली हर एक प्लेटफॉर्म पे सिमिलर काम करता है। ये एक सेल्स प्रोसेस है, नॉर्मल सा सेल्स प्रोसेस है जहाँ पे हम उनके नीड को आइडेंटिफाई करते हैं। अब नीड कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, एग्जाम्पल के लिए अगर आप किसी को BizCrown के लिए पिच करते हो तो BizCrown दो बेसिकली चीजों पे ज्यादा फोकस करता है। एक जो चीज होती है वो होती है स्किल्स, सेकंड जो चीज होती है वो होती है आपकी अर्निंग या मनी मेकिंग। अब आप जब किसी से कांटेक्ट करते हो, किसी से बात करते हो, किसी से मैसेज पे बात कर रहे हो या फिर किसी से आप पर्सनली उनको अगर आप गाइड करो जूम के थ्रू, तो वहां पे आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा उसकी नीड क्या है, उसकी नीड क्या है, स्किल्स बिल्डिंग है या उसकी नीड है मनी मेकिंग। अगर उसकी नीड मनी मेकिंग है तो आप सिंपली उसको जो सारी चीजें जो बताओगे वो बताओगे मनी मेकिंग के अकॉर्डिंग कि BizCrown उनको मनी मेकिंग में किस तरीके से जो है हेल्प कर सकता है। अगर किसी की नीड है स्किल्स बिल्डिंग तो आप उनको BizCrown के बारे में बताओगे BizCrown उनके स्किल्स को किस तरीके से बिल्ड कर सकता है, BizCrown पे जो कोर्सेज है वो कितने ज्यादा बेनिफिशियल है, क्या उनके लिए वो यूजफुल है जिस चीज के अंदर वो काम करना चाहते हैं, या फिर जो उनका फ्यूचर प्लान है उसके अंदर क्या BizCrown के कोर्स उनको हेल्प करने वाले हैं या नहीं करने वाले। तो यहाँ पे जो थर्ड स्टेप होता है उनकी नीड को समझना है, because जब, जब आप उसकी नीड को समझ जाओगे, उसके पेन पॉइंट को समझ जाओगे, देन आपको ईजी हो जाएगा उस प्रोस्पेक्ट के साथ जो है बात करना, उस प्रोस्पेक्ट को अपने और चीजों को एक्सप्लेन करना। उसके बाद जो फोर्थ स्टेप आता है वो आता है प्रेजेंट ऑफर। अब आप उनको ऑफर बताना स्टार्ट करोगे कि अगर उनको मनी मेकिंग करनी है तो आप उनको बताओगे कि BizCrown कितना कमीशन देता है, किस बेसिस पे कमीशन देता है, किस तरीके से यहाँ पे वर्क करना है, अगर पेमेंट जो है किस तरीके से होता है, पे आउट किस तरीके से होता है, ये बेनिफिशियल है उनके लिए या नहीं है। अगर कोई कहता है कि मुझे स्किल सीखना है तो आप उनको बेसिकली वो ऑफर प्रेजेंट करोगे कि इसके अंदर 10 से प्लस ज़्यादा कोर्सेस है, प्राइसिंग इतनी कम है, कम प्राइस में आपको वर्कशॉप्स मिलते हैं, रेगुलर बेसिस पे जो है मेंटोरशिप मिल रही है, वो सारी चीज़ें। उसके बाद उनके कुछ ऑब्जेक्शंस होंगे डेफिनेटली। अगर किसी को आप पिच करते हो तो उनके ऑब्जेक्शंस होंगे कि ये कितने लिमिट तक जो है मेरी हेल्प कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर है, अगर मैं ये लेता हूँ तो क्या मैं ये कर पाऊंगा, अगर मैं सोशल मीडिया मार्केटिंग सीखता हूँ BizCrown से तो क्या मैं आगे जाके अपनी कोई सर्विसेज या कोई प्रोडक्ट जो है लॉन्च कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा। तो बेसिकली ये यहाँ पे आपको ऑब्जेक्शंस को हैंडल करना है। एंड लास्ट जो प्रोसेस, लास्ट जो स्टेप है वो आता है क्लोज सेल्स करने का, जहाँ पे वो पर्सन जो डिसीजन लेता है कि उनको बाय करना है, उनको एनरोल होना है या नहीं होना है। एंड ये सेम प्रोसेस जो है वो रिपीट चलता रहता है। सो ये एक सेल्स प्रोसेस है, जितने भी लोग देख रहे हैं यार आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो, because ये एक फंडामेंटल है जो ये सेल्स प्रोसेस है। मैक्सिमम टाइम जो फनल है वो इसी तरीके से काम करता है ऑन एंड बाकी जो अदर फनल्स क्रिएट किए जाते हैं वो इसी के बेसिस पे क्रिएट होते हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको फर्दर जो है वो यूज कर पाओ इसको एंड समझ पाओ इस चीज को एंड अप्लाई कर पाओ स्टेप बाय स्टेप, because जो सेल्स है, जो lead generation है वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मली सीधा सीधा लास्ट स्टेप पे आ जाओ तो वहां पे चांसेस है कि आप बहुत ज्यादा अपने लीड्स को जो है वेस्ट कर दोगे। जो नेक्स्ट जो चीज आती है होती है फॉलोअप्स का। एंड अगर आप इसको देखोगे तो फॉलोअप मैं बताऊं आपको lead generation से ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखता है, because अगर हम अपने पुराने लीड्स को ही मतलब नर्चर नहीं कर पा रहे तो न्यू लीड्स को जनरेट करने का कोई फायदा नहीं है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें फॉलो अप करना चाहिए अपने पुराने लीड्स को, पुराने जो भी जिन जिनके जिनको भी हमने बात करी, जिनके साथ भी मैसेजिंग पे या फिर जिनको हमने पर्सनल जूम कॉल पे सारी चीज़ें डिस्कस करी है, फर्स्ट ऑफ ऑल उनके साथ डिस्कस करो, देन आप नई लीड्स के साथ जाओ। एंड मैं ये कहता हूँ कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये करो कि अगर आप टेन leads generate करते हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल पूरे टेन लीड्स को जो है आप सॉल्व कर दो, जितने लोग ज्वाइन कर सकते थे उन सबको ज्वाइन करवाया, एंड then आप नेक्स्ट प्रोसेस में जाओ कि आप मुझे नेक्स्ट टेन लीड्स को जनरेट करना है। एंड बेसिकली मैं तो ये कहता हूँ कि आप सिंपली अगर आपके बहुत ज़्यादा आपको एक्सपीरियंस नहीं है एंड lead generation में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो डे के अंदर सिर्फ एक लीड पे फोकस करो एंड एक लीड को नर्चर करो, एक लीड के साथ अपना टाइम दो, एंड अगर वो जो है आपका क्लोज होता है then well and good है। ऐसा नहीं है कि आप टेन लीड्स के ऊपर फोकस कर रहे हो एंड उन दस में से एक को भी आप कन्वर्ट नहीं कर पाते हो। सो ये एक गलत चीज़ है। उसके बाद कई लोग कहते हैं फॉलोअप कितनी बार करें, एंड मैं मैं ये कहता हूँ कि यार एटी परसेंट जो सेल्स होते हैं ना उसके अंदर फाइव फॉलोअप्स की नीड होती है, बट हम फिफ्टी परसेंट जो लोग हैं वो बेसिकली सिर्फ एक सिंगल फॉलोअप करते हैं या एक सिंगल मैसेज सेंड करते हैं। तो आप में से जितने भी लोग हैं जिनको प्रॉब्लम आती है सेल्स के अंदर या फिर जो सेल नहीं कर पा रहे, एटलीस्ट फाइव फॉलोअप्स का ट्राई करो। एंड फॉलोअप्स भी ऐसे नहीं कि आपने एक ही दिन के अंदर पांच मैसेजेस पूरे दिन में उनको भेज दिया, एक मॉर्निंग में, एक दोपहर में, एक इवनिंग में। इस तरीके से करोगे तो पर्सन जो है वो इरिटेट हो जाता है।
ट्राई किया करो कि एटलीस्ट टू डेज़ के अंदर जो है एक फॉलोअप लिया करो, ताकि पर्सन को भी कंफर्टेबल रहे एंड उसको भी जो है टाइम जो है प्रॉपर टाइम मिल सके डिसीज़न को लेने में। ऐसा नहीं है कि वो जल्दीबाजी में डिसीज़न ले लेगा एंड then आगे जाके फिर वो आपके साथ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि मैंने आपके कहने पे ये चीज़ कर ली एंड ये सारी चीज़ें हो गई, मैं लेना नहीं चाहता था, आपने फोर्स किया एंड ये ये सारी चीज़ें उल्टी सीधी बात है। सो इससे अच्छा ये है कि आप उसको प्रॉपर टाइम दो, सेल्स आपकी डेफिनेटली होगी, प्रॉपर फॉलो प्रॉपर टाइम दो एंड सेल्स अपने आप हो जाएगी। सिर्फ इस प्रोसेस को अपने माइंड के अंदर रखना। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज आती है लीड जनरेशन ऑटो पायलट पे किस तरीके से होता है, एंड इसका एक बेसिक सा फंडा है एंड उसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप ऑटो पायलट पे जो है लीड को जनरेट करना चाहते हो एंड वो है कंटेंट मार्केटिंग और कंटेंट क्रिएशन। बेसिकली अगर आप कंटेंट क्रिएट करते हो, कंटेंट शेयर करते हो रेगुलर बेसिस पे LinkedIn के ऊपर या फिर Instagram के ऊपर भी, तो भी आप जो है अपने लीड जनरेशन को ऑटो पायलट पे कर सकते हो। यहाँ पे क्या होता है कि आप रेगुलर बेसिस पे अगर आप कंटेंट शेयर करते हो, रेगुलर बेसिस पे ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट कर रहे हो, तो वहाँ पे होता ही है कि आप जैसे ही कंटेंट शेयर करते हो उसके अंदर आप नॉर्मल एक कॉल टू एक्शन दे देते हो। नॉर्मल कॉल टू एक्शन दोगे, वहाँ पे क्या होगा कि वो पर्सन उस कॉल टू एक्शन के अकॉर्डिंग जो है वर्क करेगा। अगर आप उनसे कोई फॉर्म फिल करवाना चाहते हो तो फॉर्म फिल हो जाएगा एंड वहाँ से वो आपको लीड मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आप डीएम का कॉल टू एक्शन देते हो तो आपको डीएम सेंड कर देंगे एंड वहाँ से एक लीड जनरेट हो जाएगी। तो बेसिकली लीड जनरेशन अगर ऑटो पायलट पे करना है तो वो होता है आपका कंटेंट मार्केटिंग के थ्रू। एंड यहाँ पे भी एक जो चीज आती है, मैं फॉलोअप की बात कर रहा था, एंड अगर फॉलोअप को भी आप ऑटोमेट करना है तो यहाँ पे हम यूज करते हैं ईमेल मार्केटिंग किया। ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर जो आते हैं जैसे मेलचिम्प है या कन्वर्ट किट है, इन सारे ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर का यूज करके आप बेसिकली ये कर सकते हो कि आप हर टू डेज या थ्री डेज के अंदर जो है ऑटोमेट ईमेल जो है वो सेंड कर सकते हो उनके, एंड वहाँ पे उनके जो भी फीडबैक है वो आपको मिल जाएँगे। सो वो सॉफ्टवेयर भी आप यूज कर सकते हो। बट अगर आप इतने बड़े लेवल पे काम नहीं कर सकते हो, अगर आपके पास इतनी ज़्यादा लीड नहीं है तो आप नॉर्मली जो है मैनुअली भी ये चीज़ कर सकते हो। बट या मेलचिम्प वगैरह यूज करते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट जो है काम हो जाता है एंड आपको एक्सपीरियंस भी हो जाता है कि ईमेल मार्केटिंग बेसिकली किस तरीके से किया जाता है। तो वो चीज़ भी आप ऑटोमेट कर सकते हो फॉलोअप को भी। बट अगर किसी पर्सन से आप पर्सनली कॉल पे बात करते हो तो वहाँ पे बेसिकली आपको जो नॉर्मली कॉल करके ही जो है फॉलोअप लेना पड़ता है। सो वो एक ऑप्शन रहता है। बट अगर आप ईमेल्स के थ्रू जाते हो तो ईमेल ऑटोमेशन के लिए जो टूल्स है मेलचिम्प या कन्वर्ट किट जो है आप वो यूज कर सकते हो। एंड अगर आप कंटेंट के थ्रू जाना चाहते हो कंटेंट मार्केटिंग एंड मेरा पर्सनल जो मैं कहूँ कि ये मेरा पर्सनल फेवरेट होता है, because यार कंटेंट क्रिएट करते हुए वहाँ से आपको लीड आती है, वो ज़्यादा बेटर है कि आप नॉर्मली जो है रेगुलर बेसिस पे जो है मेल वगैरह या फिर मैसेजेस वगैरह सेंड करो। तो फोकस हमेशा इसी पे करना है यार कि आप नॉर्मल जो है कंटेंट क्रिएट करो रेगुलर बेसिस पे, कंसिस्टेंट बेसिस पे LinkedIn के ऊपर। LinkedIn के ऊपर कंटेंट क्रिएट करने का बेसिक आपको बताऊँ तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि जो भी आप कंटेंट क्रिएट करते हो उसके अंदर एक कॉल टू एक्शन रखो, एक हेडलाइन रखो एंड बीच में बॉडी जो है वो रख सकते हो। बेसिकली LinkedIn के ऊपर होता है कि आप टेक्स्ट कंटेंट पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करते हो, सो टेक्स्ट कंटेंट जो है आप दे सकते हो एंड उसके साथ पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर सकते हो, शॉर्ट वीडियो जो है जैसे एक मिनट की वीडियो जो है वो डाल सकते हो। तो वो एक अच्छा ऑप्शन रहता है कंटेंट के थ्रू जो है लीड को जनरेट करने का। अब जो नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो होता है कोल्ड लीड्स का। एंड आप में से बहुत सारे लोग ये चीज करते हैं कि आप रैंडमली किसी भी पर्सन को जो है मैसेज सेंड करते रहते हैं एंड उनसे पूछते रहते हैं कि क्या वो इस चीज के अंदर इंटरेस्टेड है, क्या वो इस सर्विस के अंदर इंटरेस्टेड है, क्या वो इस प्रोडक्ट के अंदर इंटरेस्टेड है। एंड वहाँ पे ये होता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को जो है रिप्लाई नहीं आता, because आप ऐसे अगर डायरेक्ट मैसेज करते हैं किसी को तो वहाँ पे बहुत मिनिमम चांस है कि पर्सन जो है रिप्लाई करेगा। एंड अगर वो रिप्लाई करता भी है तो होता ही है कि यार वो बेसिकली मना ही करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। मैंने ये देखा है कि मैंने अगर रैंडमली किसी को मैसेज किया है कि मेरा ये प्रोडक्ट है या मेरी ये सर्विस है, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम लोग जो है मना कर देते हैं, बिकॉज वो लोग आपको पर्सनली जानते नहीं है, आपके कोई उनके साथ कनेक्शन नहीं है। तो कोल्ड लीड्स डेफिनेटली कर सकते हो, बट फोकस यार करना चाहिए कि हमें एक प्रॉपर जो है फनल उसको फॉलो करें, देन जो है अपने प्रोडक्ट या अपने सर्विसेज को जो है पिच करें। तो इसलिए मैं मना करता हूँ कि यार आप स्टार्टिंग में LinkedIn के ऊपर जो है डायरेक्टली जो है इस डायरेक्ट मैसेजेस को यूज करने से अच्छा है कि आप ये फाइव स्टेप फार्मूला यूज करो, जो बेसिकली ये फार्मूला जो है इसके थ्रू आप बहुत ही ईजिली जो है एक अच्छा खासा ऑडियंस बेस भी क्रिएट कर लोगे, लीड भी जनरेट कर लोगे, अपने जो अपने प्रोडक्ट अपने सर्विसेज है उसको भी सेल कर पाओगे। एंड जैसे कि मैंने इनिशियली बताया कि ये जो lead generation है सिर्फ BizCrown के लिए नहीं है, आप अदर सर्विसेज एंड प्रोडक्ट के लिए भी कर सकते हो। तो यहाँ पे ये फाइव स्टेप फॉर्मूला जो बेसिकली मैं आपको बताता हूँ, ये जो चीज़ है एंड ये ओवरनाइट चीज़ नहीं है, यहाँ पे आपको कंसिस्टेंट बेसिस पे मेहनत करनी पड़ती है, एक महीना लगेगा, दो महीना लगेगा इस चीज़ को करने में, बट या अगर आप ये चीज़ करते हो तो ये लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है यार अगर आप इस तरीके से काम करते हो। एंड जिनके पास ऑलरेडी ऑडियंस है उनके लिए तो ये ईजी हो जाता है, बट जो जीरो से स्टार्ट करते हैं, जैसा कि बहुत सारे लोग आप में से जो है LinkedIn के ऊपर नहीं है, अगर जो LinkedIn के ऊपर नहीं है उनके लिए ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। दैट्स वाई आप इस कंप्लीट स्टेप्स को फॉलो करो, देन जो है आप स्टार्ट कर सकते हो। जो फर्स्ट स्टेप आता है, establish what you want your prospect to do. अब पहले तो ये डिसाइड करो कि आप क्या चाहते हो कि आपका जो प्रोस्पेक्ट है, आपका जो ऑडियंस है वो क्या करे। और ये बेसिकली होता है गोल्स। आपको एक गोल सेट करना पड़ेगा कि जिस पर्सन के साथ आप कनेक्ट होने वाले हो, जिस पर्सन के साथ आप बात करने वाले हो, आप क्या चाहते हो कि वो पर्सन क्या करे, वो आपका कोई प्रोडक्ट ले, कोई सर्विस ले, आपके साथ फ्री में बात करे या फिर आपके कंटेंट के साथ एंगेज करे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपना गोल डिसाइड करो। विदाउट गोल कुछ भी नहीं होता है। मैंने ये कंटेंट क्रिएशन के कोर्स के अंदर भी जो बताया हुआ है कि आप स्मार्ट गोल फ्रेमवर्क का भी जो है यूज कर सकते हो, अदरवाइज नॉर्मल जो नॉर्मल गोल्स भी जो आप सेट कर सकते हो कि जिसके साथ मैं बात कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि वो पर्सन BizCrown के अंदर एनरोल हो।
सो, इस तरीके का जो गोल है वो भी आप जो है बेसिकली सेट कर सकते हो। एंड गोल सेट करना यार बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है लाइफ में ही, लाइफ में भी एंड वैसे भी अगर आप कुछ करना चाहते हो। पर्पस जो है आपका क्लियर होना चाहिए कि आप अगर किसी से बात करते हो, जैसे मैंने बताया गोल सेटिंग का मतलब यही होता है कि आपका पर्पस क्या है, कि आप जिसके साथ बात करते हो, जो आपका प्रोस्पेक्ट है वो क्या करने वाला है एंड उसको क्या करना है, आपका नेक्स्ट स्टेप क्या रहने वाला है, ये सारी चीज़ें बेसिकली आप लिख के रखते हो। तो मैं मोस्ट ऑफ द टाइम क्या करता हूँ, चीज़ों को लिख के रखता हूँ अपने नोट पैड में, अपनी डायरी के अंदर, जो भी मुझे करना है, जो कंटेंट मुझे क्रिएट करना है, किसी के साथ अगर मैं डील कर रहा हूँ, किसी के साथ मैं बात करता हूँ, तो वो मैं बेसिकली लिख के रखता हूँ सारी चीज़ों को। तो आप भी बेसिकली लिख के रख सकते हो। एंड अगर आप इस सारी चीज़ों को लिख के रखते हो तो आपको ईजी हो जाता है आपको अपने गोल्स को रिमाइंड करना। मैंने जब इनिशियली स्टार्ट किया था तो मैं अपने बोर्ड के ऊपर लिख के रखता था कि मेरे को इस वीक में कितने फॉलोअर्स को जो है गेन करना है, नेक्स्ट वीक मुझे कितने फॉलोअर्स को गेन करना है, मैं टेन के कब कितने टाइम में अचीव करूंगा, किस डेट को अचीव करने वाला हूँ। तो बेसिकली ये एक प्रूवन मेथड है। अगर आपने ये कहीं सुना होगा कि अगर आप गोल्स को लिख देते हो तो डेफिनेटली वो पूरे होते हैं। सो मैं स्ट्रांगली इस चीज़ के अंदर बिलीव करता हूँ एंड आप लोगों को भी इसके ऊपर बिलीव करना चाहिए कि आप अपने जो भी आपका गोल है, अगर आप चाहते हो कि मैं एक मंथ के अंदर BizCrown पे ट्वेंटी सेल्स करना चाहता हूँ तो बेसिकली उस ट्वेंटी सेल्स को लिख के रखो कि मुझे ट्वेंटी सेल्स करने हैं। एंड उसके बाद जो अपने एक्शंस को डिसाइड करोगे, अगर मुझे ट्वेंटी सेल्स करने हैं तो मुझे क्या क्या स्टेप्स जो हैं वो लेने पड़ेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट जो स्टेप आता है, create a hit list of hyper target prospect. अब आपको बिल्कुल हाइपर टारगेट प्रोस्पेक्ट्स को सर्च करना है। अब ये बेसिकली किस तरीके से होता है, आप मोस्ट ऑफ द टाइम क्या करते हो, सिंपली LinkedIn पे जाते हो, टाइप करते हो, सर्च करना स्टार्ट करते हो। तो एग्जाम्पल के लिए आप स्टूडेंट सर्च करते हो एंड ये एक बिल्कुल हाइपर टारगेट ऑडियंस नहीं है। स्टूडेंट्स क्या है, स्टूडेंट्स तो यार कुछ भी हो सकता है, कोई ग्रेजुएशन में, में भी स्टूडेंट होता है, कोई टेंथ क्लास में वो भी स्टूडेंट है, कोई ट्वेल्थ में वो भी स्टूडेंट है। आपको स्पेसिफिक रहना है कि आपको किसको सर्च करना है। एंड Instagram के वो LinkedIn के अंदर आपको ये अपॉर्चुनिटी मिलती है कि जब आप किसी को सर्च करते हो तो बेसिकली आप क्या करते हो, यहाँ पे अगर आप मान लो सर्च करते हो स्टूडेंट्स, ओके, सो आप यहाँ पे देखते हो या आप स्टूडेंट्स को सर्च करते हो तो यहाँ पे आप बेसिकली यहाँ पे देख सकते हो फिल्टर का आपको ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे इन सारे फिल्टर्स का यूज करो जितने ज़्यादा आप यूज कर सकते हो। बिकॉज विदाउट फिल्टर अगर आप नॉर्मली इस तरीके से सर्च करते हो तो यहाँ पे क्या है कि आपको यहाँ पे रैंडम जो रिजल्ट्स है वो मिलने लग जाते हैं। इन रैंडम रिजल्ट्स का जो है बेसिकली कोई फायदा नहीं है, इनको आप मैसेज करते रह जाओगे एंड कोई भी लीड जो आपको नहीं मिलने वाले। जैसे ये स्टूडेंट्स हैं, ये सारे स्टूडेंट्स हैं, बट वहीं पे अगर आप इन फिल्टर्स का यूज करते हो तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा कि आपको किस तरीके से कहाँ की लोकेशन, चेन्नई, जयपुर, दिल्ली, यहाँ पे सर्च करना है, इंडस्ट्री क्या होनी चाहिए, इंटरनेट इंडस्ट्री, सॉफ्टवेयर, जॉब फंक्शन क्या है, एजुकेशन, सेल्स, अदर, ये सारी चीज़ें। तो इस तरीके से इन फिल्टर्स का यूज करोगे। अगर आप इन फिल्टर्स का यूज करते हो तो बहुत स्पेसिफिकली आप जा सकते हो अपने टारगेट ऑडियंस के पास। उसके बाद आपका ये टारगेट ऑडियंस जो है वो बन जाते हैं। एंड जैसे मैंने बताया कि आप मोस्ट ऑफ द टाइम ये क्या करते हो कि नॉर्मली सर्च करना स्टार्ट करते हो, उनको मैसेज करना स्टार्ट करते हो, वो चीज़ काम नहीं करती है। आपको फोकस सर्च करना है, फिल्टर्स का यूज करना है, जो भी है जिनको भी आपको सर्च करना है उन सारे फिल्टर्स को लगाओ, कहाँ के लोगों को आप टारगेट करते हो, देन उन लोगों के साथ कनेक्शन स्टार्ट कर सकते हो। इसके पहले आपको कनेक्शन स्टार्ट नहीं करना है। सो, जैसा कि फर्स्ट स्टेप मैंने बताया कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखो आपको किसको टारगेट करना, उसके बाद हाइपर टारगेट प्रोस्पेक्ट्स को सर्च करो। स्टूडेंट्स हैं तो स्टूडेंट्स कहाँ के होने चाहिए, क्या उनका इंटरेस्ट होना चाहिए, अदर जो चीज़ें हैं वो देखो, उसके बाद उनको सर्च करो। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता होता है इनिशिएट कॉन्टैक्ट, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। आप उनके साथ कनेक्शन जो है आप इनिशिएट कर सकते हो। बेसिकली जब आपने अपने हाइपर टारगेट लिस्ट जो है क्रिएट कर ली, अब उनको कनेक्शन स्टार्ट करो, कनेक्शन भेजना स्टार्ट करो, वो भी पर्सनलाइज मैसेज के साथ। एंड पर्सनलाइज मैसेज आप कैसे कर सकते हो, बेसिकली एक टेम्पलेट है, आप देख सकते हो यहाँ पे आप इस टेम्पलेट का यूज कर सकते हो। वेट अ सेकेंड, हाँ, आप इस टेम्पलेट को जो है यूज कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना नेम लिखो, I came across your profile on LinkedIn and thought we might both benefit from connecting with each other. If you are open to it, I'd love to connect. Thank you and अपना नेम। तो इस तरीके से आप एक पर्सनलाइज मैसेज जो है सेंड कर सकते हो जिसको भी आप कनेक्शन रिक्वेस्ट भेज रहे हो LinkedIn के ऊपर। एंड ये बेसिकली टाइम टेकिंग है, जैसा मैंने इनिशियली आपको बता दिया था कि ये ओवरनाइट हो, नहीं होने वाला है। आप एक दिन के अंदर ये कर सकते हो कि आप दस लोगों को टारगेट करो, सिंपली दस लोगों को ये मैसेज भेजो, दैट्स इट. बहुत ज़्यादा लोगों को भेजोगे तो आप एक्शन ब्लॉक हो जाओगे एंड उसका भी कोई खास बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो बेसिकली दस लोगों को भेजो, देखो कितने लोग इसका रिप्लाई करते हैं, कितने लोग आपके साथ कनेक्ट होते हैं। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता होता है बिल्ड योर रिलेशनशिप। एंड अपना आप रिलेशनशिप जो है बिल्ड करना स्टार्ट करो। एंड बेसिकली ये आप कैसे करोगे, ये आप उसे कंटेंट के साथ एंगेज करते हो, अगर वो कंटेंट को शेयर करते हैं उनके साथ मैसेज में आप बात कर सकते हो, सेंड, ठीक है। एंड मैसेज में बात करने के बाद जो है आप उनको बेसिकली कन्वर्ट कर सकते हो बाद में। बट फर्स्ट जो स्टेप आता है वो आता है रिलेशनशिप का। जैसे आपका कनेक्शन जो है एक्सेप्ट होता है, वो आपको रिप्लाई करता है, वो रिलेशनशिप बिल्ड करना स्टार्ट करो, बात करना स्टार्ट करो। और यहाँ पे जो चीज़ आती है वो आती है उनकी नीड को समझना स्टार्ट करो। जब उनसे आप रेगुलर बेसिस पे बात करते जाओगे तो आपको उनकी नीड समझ आने लग जाएगी। एंड जब आप उनकी नीड समझ आएगी तब अपना ऑफर जो है उनके सामने प्रेजेंट करोगे, अपने ऑफर के बारे में उनको बताओगे। सो इस तरीके से जो लीड है वो कंप्लीट नर्चर होने के, क्लोज होने के चांसेस जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं। उसके बाद बात आती है सेल्स फनल की। अब ये बेसिकली सेल्स फनल क्या होता है, एंड ये बेसिकली LinkedIn से थोड़ा सा हटके है, बिकॉज जब आप LinkedIn के ऊपर बात करते हो तो वहां पे आप बात कर सकते हो, बट LinkedIn कोई सेलिंग प्लेटफॉर्म नहीं है, आप वहां पे अपने प्रोडक्ट को जो सेल नहीं कर सकते। उसके लिए आपको बेसिकली एक सेल्स फनल चाहिए एंड BizCrown के प्लेटफॉर्म पे BizCrown खुद एक सेल्स फनल की तरह काम करता है, जहाँ पे अगर आप किसी से रिलेशनशिप बिल्ड करते हो तो उनको आप इस प्लेटफॉर्म पे के ऊपर लेकर आते हो। बट अगर आप कोई अपनी सर्विस, अपने कोई प्रोडक्ट पे जो है उनको लाना चाहते हो, तो वहाँ पे क्या होता है कि आप वहाँ पे अपना एक इनिशियली कोई पेज क्रिएट करोगे जहाँ पे आप उनको लेके आओगे। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं भी जिनके साथ अपने रिलेशनशिप बिल्ड किया, वो चाहते हैं कि नहीं यार मैं इसके बारे में और ज़्यादा चीज़ें जो है समझना चाहता हूँ, तो आप उनको क्या कहोगे? आप बेसिकली उनको ये कहोगे कि यार हमारा जो वीकली सेल्स वेबिनार होता है वहाँ के लिए रजिस्टर्ड करवाओगे, या फिर आप नॉर्मली अगर आप खुद उनके साथ डिस्कस करना चाहते हो तो उनके लिए आप जूम पे रजिस्ट्रेशन करवा लोगे, या फिर एक कंसल्टेशन कॉल जो है वो बुक कर लोगे कि हम आपस में कंसल्ट कर लेते हैं, आपकी जितने भी क्वेरीज है वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो उसके लिए आपको किसी दूसरी चीज़ का जो है यूज करना पड़ता है एंड BizCrown के का भी प्लेटफॉर्म का भी यूज कर सकते हो। अदरवाइज जो है नॉर्मली आप एक अदर पेज को जो है क्रिएट करके वहाँ पे जो है आप बात कर सकते हो, उनको उनको सारी चीज़ें जो है एक्सप्लेन कर सकते हो। तो ये बेसिकली जो चीज़ होती है कि यहाँ से आप ये फाइव स्टेप्स फॉर्मूला इनका यूज करके आप ईजिली जो है सेल्स को जो है जनरेट कर पाओगे एंड ईजिली जो है अपने लीड्स को जो है वो जनरेट कर पाओगे। एंड इसके अलावा जो नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो आती है LinkedIn प्रीमियम का, जहाँ पे आप LinkedIn प्रीमियम यूज करते हो तो वहाँ पे कुछ ऑप्शंस जो आपको मिल जाते हैं। उसके अलावा LinkedIn एड्स हैं, बट जैसा कि मैंने बताया एड्स ऑर्गेनिक नहीं है तो सोच के बारे में मैंने बात नहीं करी। सो LinkedIn एड्स का यूज करके भी जो आप बेसिकली जो है लीड्स को जनरेट कर सकते हो, जहाँ पे आप देखते होगे जितने लोग आप में से LinkedIn यूज करते हो उनको कुछ टाइम बाद जो है कुछ मैसेज आते रहते हैं अलग अलग पर्सन से, एंड वो बेसिकली एड्स के थ्रू होते हैं एंड वहाँ पे चांसेस होते हैं कि हाँ आप बेसिकली अच्छा खासा लीड जो है जनरेट कर पाओगे। एंड LinkedIn एड्स काफ़ी प्रॉफिटेबल भी होता है, बट या वहाँ पे आपको थोड़ा सा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। एंड इस तरीके से जो आप बेसिकली जो यूज कर सकते हो LinkedIn का lead generation के लिए। जितने भी लोग देख रहे हैं अभी क्या करोगे, इसका स्क्रीनशॉट लेके जो है अपने Instagram पे Share कर सकते हो, टैग कर सकते हो BizCrown को एंड मेरे को। सो ये कंप्लीट LinkedIn से lead generation की टेक्निक थी। एंड मैं ये कभी नहीं कहता कि इससे आप एक दिन के अंदर जो है लीड जनरेट कर पाओगे, यहाँ पे आपको टाइम लगेगा, आपको टाइम देना पड़ेगा, देन जाकर जो है आप lead generation जो है स्टार्ट होगा आपका। एक दिन के अंदर नहीं होगा, प्रॉपर कंटेंट की स्ट्रेटजी होनी चाहिए आपके पास, प्रॉपर जो इसको आप टारगेट करते हो हाइपर टारगेट ऑडियंस होनी चाहिए, आप किस तरीके से कनेक्शन इनिशिएट करते हो, रिलेशनशिप बिल्ड करते हो, एंड देन जाके जो है आप उनको अपना प्रोडक्ट, अपने सर्विसेज को जो है सेल करना स्टार्ट करते हो। सो ये चीज़ बेसिकली ओवरनाइट नहीं है, बट ये लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है। सो इसको एक बार ट्राई करो जितने भी लोग देख रहे हो, एंड फोकस करना कि अपना जो है प्रॉपर जो है आप फनल जो है बिल्ड कर पाओ।
Thank you everyone for watching this complete video. अगर वीडियो में कुछ भी क्वेरी आपको आई हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, मैं ट्राई करूंगा उन सारी क्वेरीज को रिजॉल्व करने का यहीं पे। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।